जै बोलेना दोस्तों वेलकम टो माई योटूब चाइनल बहुत दिन हो गया था वीडियो पोस्ट कियो हो है आज चलिए आपके सामने एक वीडियो लेके आ रहा हूँ श्री मत भगवत गीता अध्याय दो चाप्टर टू अर्थ सही आपके सामने रख रहा हूँ आए श्री विष्णु भगवान के चर्णम प्राम किजे श्री कृष्ण द्वारिका धीश्ट श्रिष्टी के पालनहार के चर्णम प्राम किजे भगवत गीता अध्याय तू का आप श्रवन किजे आनंद लिजे जय श्रीकिष्ट जय भोलेना विश्वादारम गगणसजिस्त्रम्मे गवार्णम् शुवांगम् लक्ष्मे कांतं कमलननम् योगी भिध्या नग्यम् बन्दे विष्णुभवय हरनं सर्व लोक्य कनाथं यम ब्रम्हा बनुनेंद्रो रुध्मरुतह स्तुवंती दिव्या स्वय विद्यम् सांगपद क्रमा निनिसद्यांतियम् सामगह ध्याना वस्तिस्त देन्र मनसापस्यंतियम् योगिन यस्यांतन विरू शुराशुर्गण देवायतस्मै नमह ब्रम्भा, बरुन, इंद्र, रुद्र और मरुद्गन, दिव्य, अस्त्रोतो द्वारा जिनकी स्तूति करते हैं, साम बेद के गाने वाले अंग, पद, क्रम और उपनि इस सोदकों के सहित, बेदो द्वारा जिनका गान करते हैं, योगी जन ध्यान में इस्तित तदगट हु मन से, जिनका दर्शन करते हैं, देवता और असूर्गन, जिनके अंत को नहीं जानते, उस परम पूरुष नरायन देव के लिए बिना नमस्कार हैं, अध्या, सीमत भगवत गीता, द्युतिया अध्याय, अर्थ सहित, दूरेणवारम कर्म बुद्धि योगा धननजय, बुद्ध शरम विक्षम किरिपना फल हेतवा, इस समत्व रूप पे, इस समत्व रूप व्युधि योग से, शाकाम कर्म अत्यांत ही निम्र श्यनिका है, इसलिए हे धननजय, तुम सम बुद्धि में ही रक्ष का उपाय धूंडो, अर्थार बुद्धि योग का ही आश्रे गरह कर, क्योंकि फल के हेतु हेतु बनने वाले अत्यांत दीन हैं, बुद्धि योग्त को जाहाती हा उभे सुक्रीत दूस्क्रीते, तस्मा धोगाय यूजस्व योगा कर्म सुक शलम, समद्धि सम बुद्धि योग्त पुरुस, पुर्णे और पाप दोनों का इसी लोक में त्याग देता है, अर्थार उनमें मुक्त हो जाता है, इससे तु सम रूप योग में लग जा, यह सम रूप योग ही कर्मों में कुशलता है, अर्थार कर्म बंधन से छुटने का क्योंकि सम्बुधी से युक्त ज्यानी जन कर्मों से उत्पन होने वाले खल को त्याग कर जन्वरूप बंधन से मुक्त हो निर्विकार परंपद को प्राप्थ हो जाते हैं यदाते मोहकलीलं बुद्धी बक्त तिरिस्यती तरागंतासी निर्विदं सोतसस्यचा जिस काल में तेरी बुद्धी मोहरूप दल दल को भली भाती पार कर जाएगी उस समय तू सुने हुए और सुनने में आने माले इस लोक और प्रलोक संबंधी सभी भोगों से बैरागे क तो प्राप्ट हो जाएगा श्रूती विप्रित्व पन्ना ते यदा स्थाती निश्चला समाध्वा वाचला बुद्धिस्तता योगमा वप्यसे भाती भाती बचनों को सुनने से बिचलित हुई तेरी बुद्धी जब परमात्मा में अचल और इस्थिर्थ हर जाएगी तो तो योग प्राप्ट हो जाएगा अर्थात तेरा परमात्मा से नित्य संयोग हो जाएगा इस्थित प्रज्यस्य का भासा सामाधिस्व अस्तर केशव इस्थित तर्दी किम प्रभासेद किम असीत ब्रजेद किम और जुन बोले हे केशव समाधि में इस्थित परमात्मा को प्राप्ट हुए इस्थिर बुधि पुरुष का क्या लक्षन है वह इस्थिर बुधि पुरुष कैसे बोलता है कैसे बढ़ता है और कैसे चलता है स्री भगवान ने बोला प्रजाहाति यदाकार्मा शर्वान पार्थ मनोगतान आत्मा एत्मा तुस्ट इस्थित प्रग्योत तोस्ट दे श्री भगवान बोले हे अजुन जिसकाल में यह पूरुष मन से मन में इस्थिस संपूर्ण कामनाओं को बहली भाती त्याग देता है और आत्मा से आत्मा में ही संदूश रहता है उसकाल में वह इस्थिर प्रग्य कहा जाता है दूखे स्वानुं दिगम्ना सुखे सु विगत स्पृह भीत राग भयक्रोध इस्थित देमो नीरूचायत दूखों की प्राप्टी होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता सुखों की प्राप्टी में जो सर्वठा निस्प्रिय है तदा जिसके राग भय और क्रोध नस्थ हो गये हैं एसा मुनी इस्थिर बुद्धी कहा जाता है यम सर्वत्रानम प्राप्टय सुभा सुभम ना भिनंती नंद दी न द्वेश्टी तर्शिप्रज्या प्रतिस्थिता जो पुरुष सर्वत्षनिह रहित हुआ उस उस सुभया और सुभ बस्तुओं को प्राप्ट होकर न प्रशन होता है और न द्वेश करता है उसकी बि पूर्मोस्वान्वांगनिवसर्वसasion года, इंद्रियानि, इंद्रियर्थे, भयस्तश्य, प्रग्या, प्रतिस्ठिता और कछुआ सब और से अपने अंगों को जैसे समेट लेता है वैसे ही जब यह पुरुष इंद्रियों के विशयों से इंद्रियों को सब प्रकार से हटा लेता है तम उसकी बुद्धी इस्थिर है ऐसा समझ लेना चाहिए विशया बिनी वर्तनते नी राहारस्य देहिन रसवर्जम रसो अस्यम परम द्रिश्टा निवर्त थे इंद्रियों द्वरा विशयों को ग्रहन न करने वाले पुरुषों के भी केवल विशय तो निवरीत हो जाते हैं परंतु उनमें रहने वाली आज़सक्ती निवरीत नहीं होती इस इस्ठित प्रेग्य पुरुष की तो आशक्ति भी परमात्मा का साक्षातकार करके निम्रित हो जाती है। बुद्धि मान पुरुष के मन को भी बलात हर ले दे दें। जिस पुरुष की इंद्रिय बस में होती है उसकी बुद्धि इस्ठिर हो जाती है। ध्यायतो विश्यान पुन्ष संगस्ते सूपजायते संगस्ते जायते काम क्रोध्य भी जायते। विशयों का चींतन करने वाली पुरुष की उन विशयों में आशक्ति हो जाती है। आशक्ति से उन विशयों की कामना उत्पन होती है और कामना में बिग्न पढ़ने से क्रोध उत्पन होता है। क्रोध से अत्यंत मूड भाव उत्पन हो जाता है। मूड भाव से स्मृति ब्रहम हो जाता है। स्मृति में ब्रहम हो जाने से बुद्धी अर्थात ज्यान सक्ति नास हो जाती है। और बुद्धी का नास हो जाने से यह पुरुष अपनी इस्थिते से गी जाता है। राग द्वेस भी यूगतेस्तु विश्यांद्रिनिस जयस्चना आत्म वस्यत विद्यत आत्मा प्रसादामदी गच्छती। प्रन्तु अपने अधिन किये हुए अंत करण वाला साधक अपने वस में की हुई राग द्वेस रहित इंद्रियों द्वारा विशयों में विचरन करता हुआ अंत करण की प्रशंता को प्राप्ट होता है। प्रसादे सर्व दूखानाम हानी रस्यो पजायते प्रसन चेत सो हास्य। बुद्धी पर्यव थिष्चते अंत करण की प्रशंता होने पर इसके संपूर्ण दुखों का अभाव हो जाता है। और उस प्रसन चेत वाले कर्म योगी की बुद्धी सीग्री ही सब और से हटकर एक परमात्मा में ही भली भाती इस्थिर हो जाती है। नास्ती बुद्धी रयुक्तस्य नाचा युक्तस्य भावना नाचा भावयता सांती सांतस्य कुदव सुकं न जिती हुए मन और इंद्रियों वाले पुरुष में निश्चात में बुद्धी नहीं होती है। और उस आयुक्त मनुष्य के अंतर करण में भावना भी नहीं होती है। तदा भावना हीन मनुष्य को सांती नहीं मिलती है। और सांती रहित मनुष्य सुक कैसे मिल सकता है। क्योंकि जैसे जल में चलने वाली नाव को वायू हर लेती है। वैसे ही विशयों में भीरच्यती हुई इंद्रियों में से मन जिस इंद्रिय के साथ रहता है वह एक ही इंद्रिय इंद्रिय इस आयुक्त पुरुष्य की बुध्य को हर लेती है। तस्माद दस्य महाबाहो निक्रियतानी सर्वस इंद्रियानी निक्रियस्त प्रज्याप्रति इस्थिता इसलिए हे महाबाहो जिस पुरुष की इंद्रियां इंद्रियों के विशयों के सप्रकान निग्रह की हुई है उसकी बुद्धे इस्थिर है संपुन प्राणियों के लिए जो रात्री के समान उस नित्य ज्यान सोरू परमानन्द की प्राप्ति में इस्थित प्रग्य योगी जागता है और जिस नाशवान सांसरिक सूख की प्राप्ति में सब प्राणि जगते हैं परमात्मा के तत्व को जानने वाले मुनी के लिए वह रात्री के समान है आपुर्ण्य मालं चलं प्रतिस्थम समूंद्र माप प्रविशंति यद्युत तत्व काम यंप्रविशंति सर्वे सासांति आपनोती न काम कामी जैसे नाना नदियों के जल से और सब और से परिपून अचल प्रतिस्थम वाले समूद्र में उसको बीचलित नग करते हुए ही समाजाते हैं वैसे ही सब भोग जिस इस्थित प्रग्य पुरुष में किसी प्रकार का विकार उत्पन किये बिना ही समाजाते हैं, वहीं पुरुष परम सांती को प्राप्थ होता है और भोगकों को चाहने वाले नहीं। विहाय कामान्य सर्मापुमां चर्चरती निस्प्रिह निर्ममो निरंकार सांती मधी गच्छती जो पुरुष संपून कामनाओं को त्याकर मंता रहेत, अहंकार रहेत और अस्प्रिहा रहित हुआ बिचरता है, वहीं शांती को प्राप्थ करता है, अर्तात वह शांती को प्राप्थ करता है। एसा ब्रह्म ही इस्थितो पार्थने नाम प्राय विमुहती इस्थित्वाम्तम कालेपी ब्रह्मा निर्वाणम रिष्चती ही अर्जुन। यह ब्रह्मन को ब्रह्म को प्राप्थ हुए पुरुष की इस्थिती है, इसको प्राप्थ होकर योगी कभी मुहित नहीं होता और अंतकाल में भी इस ब्रह्म ही इस्थिती में इस्थित होकर ब्रह्मा नंद को प्राप्थ हो जाता है। अम तत्षदिदी श्री मत भगवत गीता सुपानिस्त ब्रम्ह विद्यान yog शास्त Rs. श्री रिक्रिष्णू क्रिष्ण अर्जूण संबादे शांक योग्ये नामं द्यूतिय अध्याए विश्णु भगवान कीजे, कृष्ण भगवान कीजे, भगवत गीता महा काव्य कीजे ज्यादा सा ज्यानल को सब्सक्राइब कीजूए।